आज हम पढ़ेंगे effrant and effrant branchial arteries of a fish उसकी फिश के अंदर जो effrant और effrant arteries होती है वो किस तरह से पाई जाती है और कहां स्थित होती है तो यह हम एक फिश देख रहे हैं स्कॉलोड हो नहीं ठीक है वैसे सभी जो फिशेज होती है उनमें सेम होता है इफरेंट एफरेंट ब्रेंकिल सिस्टम यह आप ध्यान में रखिएगा तो हमने इसका डिसेक्शन किया और इसको हमने साइड में करके देखाए ठीक है वरना आपको इसमें कुछ समझ मिन आथा इसलिए इस्टाइग्राम में साइड में करके दिखाय हुआ है कि जो ब्रेंकिल सिस्टम है यह फिश के ट्रंक रिजन में पहले जाता है ठीक है तो अफरेंट परेंटियल आर्टरी इसकर विर्थियल गाया dopलभ एक यह को से बीसे अवह कहीं प्राऊं को हैं यहरा लगा हो डाया लिए आप तरह भर में हसे इन हमान भी सकते हैं और नहीं है समझने के लिए आप सिर्फ एक बर आर्टरी को दीखें वैसल को चोड़ दीजिए ठीक है तो जो फर्स्ट एफरेंट ब्रेंकिल आर्टरी है इतके जस्ट नीचे है सेकेंड थर्ड फोर्ट एंड फिफ्ट ठीक है फाइफ इस तरफ है और फाइफ ही इसकी अपोजर तरफ है यह है इफरेंट और यह है एफरेंट से आती है और एफरेंट से जाती है ऐसा ध्यान में रिखिएगा ठीक है एफरेंट ए, एफोर आ, मतलब आती है, ठीक है, और जो आप, हाँ, मतलब आप ऐसे समझ सकते हो, कि हार्ट से आती है, ठीक है, तो, और फिर इसका जस नीचे देखिए आप जान से, कॉनस आर्ट्रियोसस, ठीक है, ये जो खोखला सा आपको दिखाए दे रहा है, बॉक्स चे एक साफ मेइई, डक्टा स्कुरी, एक साफ में ये हैं, दिख सकते हैं, इस पूरे आवरन को बलते है, अप देख सकते हैं, पूरी फिष को, ओपर से स्राट होते है, ठीक है, ये तो पूरा इसका हार्ट इसस्तम है, ठीक है, नॉस्ट्रिल ए, आइस, और फिर उपर, दियर cerebral artery, posterior cerebral artery, efferent spigular artery, जो साइड में जा रही है, और यहां पर है internal carotid artery, stapedal artery, basilar artery, बेस में है, buccal artery, यह buccal cavity में जाती है, brachial cleft, इंते गिल्स, गिल्स में जाती है, brachial cleft, और अपर बेंकिल आर्टरी, subclavian arteries, दोर्सला और्टा, और पराइडल आर्टरी, caudal arteries, iliac arteries, post-mysentric arteries, linogastric arteries, और सिकोलिय, mesocentric arteries, तो आपको इसका पूरा याद में करना है, सिर्फ आपको dissection में, अगर practical exam में देंगी तो सिर्फ यही देंगे, इसका ही diagram आपको बनाना होगा, सिर्फ यह जो बहार निकाल के दिखा होगा, ठीक है, और आप यह vessels थोड़े से फोट दिखा सकते हो, diagram को थोड़ा और attractive बनाने के लिए, बाकी अगर आपसे time gum है तो आप इतना ही बना सकते हो, ठीक है, इसको बनाने का तरीका एक पर समझ लिजिए, सबसे पहले आपको एक बीच में एक row बनाना होगा, ठीक है, रो बनानी होगी, उसके side में आपको चार आर्टरी निकाल देनी होगी, ठीक है, दोनों तरफ चार आपको नाम लिखने है, फास से लेकर फिस तक नाम लिख दीजिए गा और इसके जास नीचर एक बना दीजिएगा, गुबारेन वास रज़शा, इसको हार्ट बोलोगे और इसको वेंट्रिकल बोलोगे रिख और इसके चार तरफ परिकार्डियम, इन दोनों वेंट्रिकल से दो साइड में डक्टर्स क्यूवेरी निकलते हैं और यह जहां से निकलता है, बनना शुरू होता है, उसे कॉनस आट्रियोस बोलते हैं, इतना इजी सा डाग्राम में, ठीक है, अच्छे से बना सकते हो आप लोग, थैंक्यू